हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम विनीत पांडे, आप देख रहे हैं 2Pi classes. इस वीडियो में knowing our number class 6 mathematics chapter number 1 exercise 1.2 में क्वेश्चन नंबर 10 को हम सॉल्व करेंगे। चलिए देखिए बच्चों, कभी भी इससे पहले भी आपने बच्चों क्वेश्चन सॉल्व किए थे, क्वेश्चन नंबर 9 वाला, उसमें हमने मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट किया था, ठीक है, आपको याद होगा मीटर को हमने किसमें कन्वर्ट किया था, सेंटीमीटर में। ओके ओके, तो ऐसा मैं उछल इसलिए गया थोड़ा सा। <laughs> ओके चलो आप देखो जरा, मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे, मतलब जो आपकी लार्जर यूनिट होगी, ठीक है ना, जो आपकी क्या होगी लार्जर यूनिट। एक्चुअल में वायर मेरे पैर में लग गया, मुझे लगा कोई चूहा हुआ आ गया। ओके, <laughs> लार्जर यूनिट जो है आप हमेशा लार्जर को स्मॉलर में चेंज कर लिया करिए, ठीक है ना, फिर क्वेश्चन को किया करिए। अब यहाँ पर भी वही आपको पता है, देखिए उन्होंने किलोग्राम में भी बात करी और यहाँ पर 500 ग्राम भी लिखा है, तो आपको पता है कि किलोग्राम आपका बड़ा यूनिट होता है, किलोग्राम केजी आपका लार्जर यूनिट होता है और ग्राम आपका स्मॉलर यूनिट होता है, ठीक है, करेक्ट। सो जी का मतलब ग्राम, शॉर्ट में ये सब पढ़ाया है मैंने आपको यूनिट कन्वर्जन्स में। नो, तो ये क्या आपका, ये क्या है, लार्जर यूनिट है, किलोग्राम बड़ा यूनिट होता है और ग्राम वेट का स्मॉलर यूनिट होता है, है ना। तो किलोग्राम से ग्राम में जाते टाइम आप थाउजेंड से मल्टीप्लाई करोगे, ये भी मैंने आपको सिखाया था, ठीक है, करेक्ट। किलोग्राम से ग्राम में जाते टाइम थाउजेंड से मल्टीप्लाई करोगे, क्योंकि वन किलोग्राम में, वन किलोग्राम में कितने ग्राम होते हैं, वन थाउजेंड ग्राम। जैसे कि अगर मैं आपको एक छोटा सा क्वेश्चन दूं कि फाइव किलोग्राम में कितने ग्राम होंगे, फाइव किलोग्राम में कितने ग्राम होंगे, तो आप क्या करोगे, फाइव को थाउजेंड से मल्टीप्लाई करोगे तो आपके जो है ग्राम्स यहां पर निकल के आ जाएंगे, यानी कि five kilogram is equals to five into thousand gram, यानी कि आ जाएगा फाइव थाउजेंड ग्राम, ठीक है। अब आइए क्वेश्चन पढ़ते हैं, ये कॉन्सेप्ट को पकड़ने के बाद आइए क्वेश्चन पढ़ते हैं। हमेशा क्या काम करना है हमें, लार्जर यूनिट को स्मॉलर में कन्वर्ट करना है, लार्जर को स्मॉलर में, लार्जर को स्मॉलर में, ठीक। अब क्वेश्चन पढ़ते हैं। Medicine is packed in boxes each weighing four kilogram five hundred gram. अब देखिए बच्चों, अब देखिए क्या चल रहा है यहां पर, ठीक है। बॉक्सेस में मेडिसिन पैक करना है, ये इस तरीके से बॉक्स है, ठीक, और एक बॉक्स में कितनी मेडिसिन आती है, ये एक बॉक्स है, एक बॉक्स में कितनी मेडिसिन आती है। सो मेडिसिन, या आप इस तरीके से लिखो weight of medicine in one box, weight, weight बोलो मास बोलो सब सेम है ना, weight of medicine medicine in one box, in one box. एक बॉक्स में कितनी मेडिसिन आती है, एक बॉक्स में कितनी मेडिसिन आती हैं, तो आप देखोगे तो कह रहा है कि medicine is packed in boxes each weighing, weighing मतलब हर एक बॉक्स का वेट कितना है, four kilogram, four kilogram and five hundred gram. इस बात का मतलब समझते हो क्या होता है? इस बात का ये मतलब है क्या कि फोर हंड्रेड किलोग्राम और प्लस फाइव हंड्रेड ग्राम, तो एक बॉक्स में इतना वेट आता है फोर हंड्रेड किलोग्राम और फाइव हंड्रेड ग्राम। तो आप क्या करोगे, इसको टोटल ग्राम में चेंज कर लो, क्योंकि आपको पता है ये किलोग्राम में ये ग्राम में तो ऐड नहीं कर सकते हैं, तो ऐड करने के लिए किलोग्राम को ग्राम में चेंज कर लो, लार्जर को स्मॉलर में। तो फोर किलोग्राम में कितने ग्राम, तो जब भी आपको किलोग्राम से ग्राम में जाना हो थाउजेंड से मल्टीप्लाई, तो ये वाले को हम क्या करेंगे, थाउजेंड से मल्टीप्लाई। जैसे ही थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे फोर इंटू थाउजेंड, तो ये केजी, केजी का मतलब किलोग्राम ग्राम में आ जाएगा, और प्लस ये ऐसे ही रहेगा क्योंकि ये तो ग्राम में पहले से ही है, ठीक। तो यहां से क्या आ जाएगा, four into thousand, four thousand gram और प्लस फाइव हंड्रेड ग्राम। अब बताइए फोर थाउजेंड में फाइव हंड्रेड अगर आप ऐड करोगे, तो यहां पर ऐड करके मैं आपको दिखा देता हूं, फोर थाउजेंड में अगर आप फाइव हंड्रेड ऐड करेंगे तो आपके पास आ जाएगा फोर्टी फाइव हंड्रेड, यानी कि फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड ऐड कर लीजिए, तो कितना आ गया फोर फाइव डबल जीरो, तो फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड ग्राम। यानी कि अब हमारा कुछ इस तरीके से बना, weight of medicine in one box, weight of medicine या वेट ऑफ वन बॉक्स आप लिख दो, बस इतने काफी, क्योंकि एक बॉक्स में जितनी मेडिसिन आती होगी वही तो उसका वेट होगा। तो weight of one box, weight of one box, हाँ भाई एक बॉक्स में ये एक बॉक्स है और इसका वेट है कितना, फोर्टी फाइव हंड्रेड ग्राम या फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड ग्राम। अब उसने क्या बोला है, इन बॉक्सेस को हमको कहाँ रखना है, वैन में। वैन भाई वैन की कैपेसिटी होती होगी ना, जब भी आप वैन, वैन क्या होता है, वैन में सामान रख के ले जाओगे तो आप देखोगे तो हर एक वैन को आप जब खरीदोगे तो उस पर लिखा रहता है, जो कंपनी जैसे टाटा की कोई वैन है आप खरीदोगे तो वो लोग लिखते हैं कि भैया मैक्सिमम कितना वेट रख सकते हो, क्यों, उससे ज्यादा वेट रखोगे तो उसका डिसबैलेंस हो जाएगी वैन और एक्सीडेंट हो सकता है। इसलिए जितना भी लोड उस पर रखा जा सकता है, जितनी भी मैक्सिमम कैपेसिटी होती है, ठीक है, तो उससे ज्यादा नहीं रखना चाहिए। तो यही बात हमें बोली गई है, पढ़ लीजिए ध्यान से, क्वेश्चन पढ़िए। कह रहा हाउ मेनी सच बॉक्सेस, ऐसे कितने बॉक्स रखे जा सकते हैं जिसमें से एक बॉक्स का वेट इतना है, कितना, फोर्टी फाइव हंड्रेड ग्राम या फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड ग्राम। ऐसे कितने बॉक्स रखे जा सकते हैं, लोड किए जा सकते हैं किसमें, किसी वैन में। और वैन की कंडीशन दी हुई है कि it can, it can not carry beyond eight hundred kilogram, मतलब वैन में एट हंड्रेड किलोग्राम से ज्यादा वेट नहीं आना चाहिए, ठीक है ना। सो, अब मैं लिख देता हूं, पहले समझिएगा जरा, देखिए van can carry Maximum load of, maximum load, load का मतलब वेट, लोड का मतलब weight, load maximum weight of, हाँ भाई कितना किलोग्राम आ सकता है वैन में मैक्सिमम? 800 किलोग्राम, है ना, कितना? 800 किलोग्राम वेट आ सकता है। अब इसको भी आप ग्राम में चेंज कर लो, कैसे? ध्यान दीजिएगा, 800 किलोग्राम है तो 800 को अगर आप किलोग्राम से ग्राम में जाना है तो 1000 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये जी, जी का मतलब ग्राम में आ जाएगा। अब इसको मल्टीप्लाई कैसे करोगे? एट वन ज़ा एट, और जितने भी जीरो लगे हैं उसको लगा दीजिए, 1 2 3 4 5, तो 1 2 3 4 5 यानी कि 8 लाख ग्राम, 800 किलोग्राम में 8 लाख ग्राम हो गए। तो वो जो वैन है वो कितना मैक्सिमम लोड झेल सकती है, कितना मैक्सिमम वेट उस पर रख सकते हैं, 8 लाख ग्राम। अब सुनिए, इधर आइए जरा, अब आपको एक फील मैं दिलाता हूं कि इस क्वेश्चन में क्या करना है। देखो फील, फील के लिए एक वैन बनाओ इस तरीके से, ठीक, ये वैन है, ये इस तरीके से वैन है और ये इसके व्हील्स हैं, ठीक है, ये इसके व्हील्स हैं, पहिया, इसके पहिए मान लो, है ना। अब आप समझो जरा क्या होगा, समझना जरा। ये जो वैन है इसमें टोटल वेट कितना रखा जा सकता है, 8 लाख ग्राम, इससे ज्यादा रख नहीं पाओगे। तो आप जरा समझो, देखो जरा क्या होगा। आपको एक बॉक्स रखा आपने लाके यहां पर इस तरीके से, एक बॉक्स रखा तो इतना ग्राम इस पे आ गया, फिर एक और बॉक्स रखा, फिर एक और बॉक्स रखा, एक और बॉक्स रखा, तो धीरे धीरे भरता चला जाएगा और टोटल वेट जो है इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो यहां पर आपको क्या पता चलता है बताओ भाई, आप 8 लाख ग्राम को 4500 ग्राम से डिवाइड करोगे तभी तो नंबर ऑफ बॉक्सेस आएंगे। अब इस क्वेश्चन में ऐसा कुछ समझाने वाला नहीं है, आपको खुद सोचना चाहिए। एक बॉक्स रखा, दो बॉक्स रखा, तीन बॉक्स रखा, ऐसे रखते गए रखते गए तो इसका वेट बढ़ता चला जाएगा, लेकिन इसका वेट जो है वैन का वो 8 लाख ग्राम से ज्यादा नहीं होना चाहिए, यानी कि 800 किलोग्राम से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो आप क्या करोगे, नंबर ऑफ बॉक्सेस कैसे निकालोगे इसको, यानी कि जो टोटल वेट ये झेल सकता है वैन, इसको आप इससे डिवाइड लगा दीजिए, जितना रिमाइंडर बचेगा उसको छोड़ दीजिए, उससे कोई मतलब नहीं है, जो भी क्वोशेंट आएगा वो नंबर ऑफ बॉक्सेस को दिखाएगा, ठीक। तो ये देखिए अभी मैं एक्सप्लेन भी करूंगा ऐसा क्यों। सो टोटल नंबर ऑफ या maximum number of boxes is given by maximum, maximum number of boxes is given by, is given by total weight, total weight can be loaded, can be loaded मतलब वैन पे जितना वेट लोड किया जा सकता है, divided by weight of one box, divided by Weight of one box. अब सुनिएगा, टोटल वेट कितना लोड कर सकते हो, 8 लाख ग्राम। सो 8 लाख, जी का मतलब ग्राम, और divided by weight of one box. एक बॉक्स का वेट कितना है, 4500 ग्राम, 4500 ग्राम। अब सुनिए ध्यान से, कुछ बच्चे पूछते हैं यूनिट कन्वर्जन क्यों किया, इसीलिए किया है, पिछले क्वेश्चन में नहीं बताया था, आप सुन लीजिए। जब आप इसको इससे डिवाइड करोगे तो भाई जब सेम यूनिट होगा तभी तो कटेगा ना, ग्राम से ग्राम कटेगा या तो किलोग्राम से किलोग्राम कटेगा, तो इसलिए सबको एक ही यूनिट में कन्वर्ट कर लिया जाता है, जिससे कि यूनिट से यूनिट कट जाए और जो भी नंबर आना होगा वो आ जाएगा। तो ये एक तरीके से क्या है, ये एक तरीके से 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5 zeros divided by 4500। ठीक, अब इसको डिवाइड करने के दो तरीके हैं, दोनों तरीके मैं आपको सिखाने जा रहा हूं। मेथड वन, मेथड वन क्या है, 8 लाख डिवाइडेड बाय 4500। तो इसको पहला करने का तरीका ये है कि 8 लाख को आप डिवाइड करोगे किससे, 4500 से, तो अगर आप देखोगे तो वन टाइम जाएगा, क्योंकि 4500 वन ज़ा कितना हो जाएगा, 4500। और अगर आप टू टाइम्स लेके जाओगे तो ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि 4500 इंटू टू ये तो आ जाएगा 9000, और हमें कितना लेके आना है, 8000। तो 8000 या 8000 से कम आ जाए तो वन टाइम ही जाएगा, वन टाइम, तो यहाँ आएगा 4500। Now ten, zero minus zero zero, zero minus zero zero, यहाँ से वन कैरी लोगे, टेन माइनस फाइव फाइव, यहाँ सेवन बचेगा, सेवन माइनस फोर थ्री, यहाँ से जीरो आएगा। अब कितना आ रहा है, 35,000 आ रहा है। तो 4500 की टेबल ऐसी पढ़ो कि 35,000 के आसपास नंबर आ जाए। ठीक, तो मेरे ख्याल से 8 टाइम्स जाएगा क्या, 4500 इंटू एट करिए, और मल्टीप्लाई नहीं करना आता है तो रफ वर्क में कर लीजिए, 4500 इंटू एट, एट जीरो ज़ा जीरो, एट जीरो ज़ा जीरो, एट फाइव ज़ा फोर्टी, फोर जाएगा, एट फोर ज़ा thirty two, thirty two plus four thirty six, तो ज़्यादा आ रहा है, 36,000 ज़्यादा आ रहा है, है ना। तो हम 7 टाइम्स पढ़ेंगे टेबल। सो 4500 इंटू सेवन करिए, सो कितना हो जाएगा, 4500 इंटू सेवन करिए, सेवन जीरो ज़ा जीरो, सेवन जीरो ज़ा जीरो, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव और थ्री जाएगा कैरी, सेवन फोर ज़ा twenty eight plus three thirty one, so thirty one thousand five hundred.
तो सेवन टाइम्स गया तो कितना आ रहा है 31,500, और माइनस कर दीजिए zero minus zero zero, zero minus zero zero, और यहाँ से वन कैरी लेंगे तो टेन माइनस फाइव फाइव, यहाँ फोर माइनस वन थ्री, और थ्री में से थ्री जाएगा कुछ नहीं, तो थर्टी फाइव हंड्रेड नीचे बच गया, उसको बचे रहने दीजिए। टोटल सेवनटीन बॉक्सेस आप अपलोड लोड कर सकते हैं, ठीक। तो यहाँ से हम्म, कुछ यहाँ पे शायद मिस्टेक हो रही है, ओके इसको चेक कर लेते हैं। यस, अभी एक ज़ीरो मैं भूल गया हूँ ना, यहाँ पर ये वाला भी तो बच गया है, इसको कॉपी कर लो। अब फिर से देखो कितना आ रहा है थर्टी फाइव थाउजेंड, तो फिर से सेवन टाइम्स जाएगा, तो फिर से सेवन टाइम्स जाएगा, तो कितना आ रहा था, सेवन टाइम्स जा रहा था तो thirty one thousand five hundred है ना, ये जीरो मैं भूल गया था। सो कितना आ जाएगा thirty one thousand five hundred. So zero minus zero zero, zero minus zero zero और टेन माइनस फाइव फाइव और फोर माइनस वन थ्री, तो फिर से कितना आ गया थर्टी फाइव हंड्रेड। ठीक है स्टूडेंट्स, अब छोड़ देंगे, अब कोई जीरो नहीं बचा हुआ, तो ऊपर भी ध्यान रखिएगा। तो answer is one hundred seventy seven box हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, लोड कर सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये डिवाइड करने का मेथड नंबर वन था। अब मेथड नंबर टू देखिए डिवाइड करने का। अच्छा, बच्चे कह रहे हैं ये जो रिमाइंडर आ गया उसको छोड़ो, उससे कोई मतलब नहीं है, इस रिमाइंडर का यहाँ कोई मतलब नहीं है। ठीक है, अब थोड़ा सा सर समझा दो तो समझा देता हूँ, सुनो ध्यान से, ध्यान से सुनो। अब इसका एक्सप्लेनेशन कि चल क्या रहा है, एक्सप्लेनेशन ये है, ध्यान से सुनिएगा। 177 बॉक्स आप अपलोड कर सकते हो, उस पर अपलोड करने का मतलब लोड कर सकते हो, अपलोड नहीं। तो 177, हाँ सुनो सुनो ध्यान समझा रहा हूँ। एक बॉक्स का वेट कितना था 4500, तो 177 का वेट कितना होगा, इसको जब मल्टीप्लाई करोगे तो आपको क्या मिलेगा, बस ये मैं समझा रहा हूँ, मल्टीप्लाई आप खुद से कर सकते हो, मैं बस समझाना चाहता हूँ, उस पर ध्यान दें। तो 177 इंटू 4500, तो वेट कितना निकल के आ गया 796500 ग्राम। अब समझ रहे हो, सुन लो ध्यान से। तो वैन पे हमने इतना वेट रखा हुआ है एक तरीके से, क्यों? क्योंकि हमने 177 बॉक्सेस रखे हैं और एक बॉक्स का वेट इतना है, तो 177 बॉक्स का वेट कितना होगा, दिस इंटू दिस, तो इतना हमने उस पर रखा है। और वैन कितना वेट झेल सकती थी, 8 लाख। अब सुनो, अगर तुम 177 से ज्यादा एक भी बॉक्स रख दोगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी, मैं दिखा देता हूं। सो प्रॉब्लम देखिए कैसे हो जाएगी यहां पर। अगर तुमने गलती से 178 बॉक्स रख दिए तो 178 बॉक्स एक भी ज्यादा अगर रख दोगे, 177 से ज्यादा एक 178 रख दोगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि अब टोटल वेट कितना हो जाएगा, 178 बॉक्सेस का वेट 178 इंटू 4500, 178 इंटू 4500, तो यहां से आ जाएगा एट लाख वन थाउजेंड, चेक कर लो, एट लाख वन थाउजेंड ग्राम आ जाएगा वेट, और एट लाख से ज्यादा हो गया ये तो इतना अलाउड नहीं है, इसलिए आप 177 से एक भी ज्यादा बॉक्स उस पर लोड नहीं कर सकते हो, करेक्ट। तो इसलिए आंसर आपका ये, तो ये मैंने आपको समझा दिया। अब सुनिए, डिवाइड करने का मेथड नंबर टू, अगर आपके टीचर ने शायद ऐसा बताया हो, मेथड नंबर टू क्या, कि Eight lakh divided by forty five hundred जब हमने किया तो ये दो जीरो से दो जीरो काट दिए होंगे आपके टीचर ने, शायद ऐसा किया हो, तो ऐसा भी आप कर सकते हो, एट थाउजेंड बचेगा, फिर डिवाइडेड बाय फोर्टी फाइव। अब आप क्या कर सकते हो, ऐसे भी डिवाइड आप कर सकते हो, मतलब आप एट थाउजेंड को फोर्टी फाइव से डिवाइड कर लीजिए, आंसर आपका वही आएगा। तो फोर्टी फाइव वन ज़ा फोर्टी फाइव, टेन माइनस फाइव, यहाँ से वन कैरी लेंगे, टेन माइनस फाइव फाइव, और यहाँ बचेगा सेवन, सेवन माइनस फोर थ्री, यहाँ से जीरो आएगा। अब आप फोर्टी फाइव की टेबल पढ़ोगे तो फोर्टी फाइव सेवन ज़ा कितना आएगा, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव थ्री, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट प्लस थ्री थर्टी वन, यानी कि three hundred fifteen. Ten minus five five, यहाँ फोर बचेगा क्योंकि वन चला गया यहाँ से, तो फोर माइनस वन थ्री, और थ्री माइनस थ्री कुछ नहीं बचेगा, यहाँ से जीरो कॉपी कर लेंगे, थ्री फिफ्टी फिर से आ गया, फिर से सेवन टाइम्स जाएगा, थ्री हंड्रेड फिफ्टीन आ जाएगा, और टेन माइनस फाइव फाइव और फोर माइनस वन थ्री, और यहाँ पे बस ऐसे ही हम छोड़ देंगे, तो वन सेवेंटी सेवन बॉक्सेस आ जाएंगे। ये हो गया। अब देखिए, अब आप एग्जाम में कैसे रिप्रेजेंट करोगे इस क्वेश्चन को। सबसे पहले आप बता देना कि वन किलोग्राम में थाउजेंड ग्राम होते हैं, तो फोर किलोग्राम एंड फाइव हंड्रेड ग्राम में कितना हो जाएगा, फोर किलोग्राम में फोर थाउजेंड ग्राम और प्लस फाइव हंड्रेड ग्राम ऐड करोगे तो फोर्टी फाइव हंड्रेड ग्राम एक बॉक्स का वेट है। और एट हंड्रेड किलोग्राम में एट लाख ग्राम हो जाएंगे, थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे तो। तो number of boxes that can be loaded in the van is equals to eight lakh divided by forty five hundred, divide करोगे तो टोटल बॉक्सेस वन सेवेंटी सेवन, फिर आंसर लिखोगे one seventy seven boxes at maximum can be loaded in the van. ठीक है स्टूडेंट्स, और इस क्वेश्चन में रिमाइंडर से हमारा कोई मतलब नहीं है, वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। नाउ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, ऑल द बेस्ट।